Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friends, आज की क्लास यूपी टेट और सी टेट के स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहते हैं तो यहाँ से आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है आपके UPTET CTET के एग्जाम में। ठीक है, सो डियर फ्रेंड्स, ये मेरा अपना हैंड रिटन नोट है जो मैं आप तक शेयर कर रहा हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं और ये वो क्वेश्चंस हैं जो कई बार रिपीट हुए हैं। ठीक है, इस बार भी रिपीट होने के चांसेस हैं, तो वो क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। अगर आप लास्ट तक हमारे साथ बने रहते हैं तो आज की क्लास आपके लिए डेफिनेटली बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज की बेहतरीन क्लास। देखिए, पहला क्वेश्चन हमारे सामने है मनोविज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, सॉरी क्वेश्चन नहीं टॉपिक। ठीक है, Psychology के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। बहुविमात्मक प्रज्ञा या बहुबुद्धि का सिद्धांत, हम इसको बहुविमात्मक प्रज्ञा कहें या बहुबुद्धि का सिद्धांत कहें, बात एक ही है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन हॉवर्ड गार्डनर ने सन उन्नीस सौ तिरासी में किया था। ठीक है, बहुविमात्मक प्रज्ञा या बहुबुद्धि का सिद्धांत हॉवर्ड गार्डनर द्वारा सन उन्नीस सौ तिरासी में प्रतिपादित किया गया था। ठीक है, my dear friends, gardener की अगर बात करें तो उनके अनुसार जो बुद्धि का स्वरूप है, उन्होंने कहा है कि बुद्धि एकाकी ना होकर के बहुप्रकारीय होती है और इन्होंने जो है बुद्धि के आठ प्रकार बताए हैं। पहला बताया था इन्होंने व्यक्तिक परबुद्धि, व्यक्तिक स्वबुद्धि, संगीत बुद्धि, शरीर गतिकी बुद्धि, स्थानिक बुद्धि, तार्किक गणितीय बुद्धि, भाषाई बुद्धि और प्राकृतिक बुद्धि। ठीक है, तो इस प्रकार से हॉवर्ड गार्डनर ने बुद्धि का स्वरूप एकाकी ना बता करके बहुप्रकारीय बताया था और आठ प्रकार की बुद्धि बताई थी किन्होंने, हॉवर्ड गार्डनर ने। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारा अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक मैकडूगल हैं। ठीक है, और इन्होंने इस सिद्धांत का प्रतिपादन सन 1908 में किया था। इनके अनुसार मानव मस्तिष्क में कुछ जन्मजात प्रवृत्तियां होती हैं जो मानव के सभी विचारों और उनकी क्रियाओं के लिए प्रेरक शक्ति का काम करती हैं। ठीक है, और मैकडूगल ने मूल प्रवृत्ति को जन्मजात मनोशारीरिक उपद्रव के रूप में परिभाषित भी किया है, आपको पता भी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस सिद्धांत को पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहा जाता है?
क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, यह ऐसा सिद्धांत है जिसको हम पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहते हैं। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, ठीक है। और स्किनर ने अपने अधिगम सिद्धांत में पुनर्बलन की सर्वाधिक और प्रभावशाली भूमिका बताई है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत किसने दिया था? डियर फ्रेंड्स, अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत विक्टर ब्रूम ने दिया था। किसने दिया था? विक्टर ब्रूम ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, सूक्ष्म शिक्षण चक्र का प्रथम पद होता है। तो जो सूक्ष्म शिक्षण चक्र होता है उसका प्रथम पद योजना बनाना होता है, ठीक है। और सूक्ष्म शिक्षण का जन्मदाता ए डब्ल्यू एलन को कहा जाता है, ठीक है। सूक्ष्म शिक्षण चक्र का प्रथम पद योजना बनाना, और सूक्ष्म शिक्षण का जन्मदाता की बात करें तो वो ए डब्ल्यू एलन हैं, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भाषा विकास से संबंधित मनोवैज्ञानिक कौन है? चॉम्स्की, जिसको हम नॉम चॉम्स्की के नाम से भी जानते हैं। भाषा विकास से संबंधित मनोवैज्ञानिक कौन है? नॉम चॉम्स्की। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को किस शीर्षक से सिद्ध किया? थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को अधिगम के प्रयास एवं भूल शीर्षक से सिद्ध किया था, ठीक है। थॉर्नडाइक का कौन सा सिद्धांत था? अधिगम के प्रयास एवं भूल का सिद्धांत। अधिगम के प्रयास एवं भूल का सिद्धांत किसने दिया? थॉर्नडाइक ने दिया। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम क्या है? जो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत है इसका दूसरा नाम नैमित्तिक अनुबंधन है। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम नैमित्तिक अनुबंधन है। स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण मापन करता है, किस चीज का मापन करता है? बुद्धि का। स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण बुद्धि का मापन करता है। स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण बुद्धि का मापन करता है। अंतर्मुखी व्यक्तित्व एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया? युंग ने। अंतर्मुखी व्यक्तित्व एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया था? युंग ने। डियर फ्रेंड्स, आपको बताते चलें कि युंग के अनुसार सामाजिक अंतरक्रिया की दृष्टि से व्यक्तियों के व्यक्तित्व को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला अंतर्मुखी, दूसरा बहिर्मुखी और उसके बाद तीसरा है उभयमुखी, ठीक है। तो अंतर्मुखी व्यक्तित्व और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण युंग ने किया था और इनके अनुसार सामाजिक अंतरक्रिया की दृष्टि से अगर हम देखें तो व्यक्तियों के व्यक्तित्व को तीन भागों में बांटा गया है, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से वर्गीकृत किसने किया था? मैकडूगल ने। मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया है? मैकडूगल ने। किसने? मैकडूगल ने। ठीक है, बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? स्पीयरमैन ने। बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? स्पीयरमैन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, सुजनन शास्त्र के पिता गाल्टन कहे जाते हैं। सुजनन शास्त्र के पिता कौन है? गाल्टन। अब ये बात समझिए कि सुजनन शास्त्र है क्या। डियर फ्रेंड्स, सुजनन विज्ञान व्यवहारिक वंशानुक्रम की वह शाखा है जिसके अंतर्गत वंशानुक्रम के सिद्धांतों की सहायता से आने वाली पीढ़ियों को वंशानुक्रम में प्राप्त होने वाले लक्षणों को नियंत्रित किया जाता है, जिससे मानव जाति की नस्ल जो है वो सुधर सके। ठीक है, सुजनन विज्ञान क्या कहेंगे, व्यवहारिक वंशानुक्रम की वह शाखा है जिसके अंतर्गत वंशानुक्रम के सिद्धांतों की सहायता से हमारी जो भावी पीढ़ियां हैं, जो आने वाली पीढ़ियां हैं, उनको वंशानुक्रम में प्राप्त होने वाले लक्षणों को नियंत्रित किया जाता है, जिससे जो मानव जाति की नस्ल है उसमें इंप्रूवमेंट हो सके। ठीक है, तो ये है सुजनन शास्त्र जिनके पिता गाल्टन हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र। बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र होता है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणे सौ। ठीक है, बच्चे की मानसिक आयु जानेंगे, फिर उसकी वास्तविक आयु नीचे लिख देंगे, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे और सॉल्व करके जो आंसर आएगा वो उसकी बुद्धि लब्धि हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एक से एक बढ़कर क्वेश्चन हैं। सुल्तान नामक चिंपैंजी पर किसने प्रयोग किया था? आपको पता भी होगा, आपने पढ़ा भी होगा बीएड फर्स्ट ईयर में। सुल्तान नामक चिंपैंजी पर कोहलर ने प्रयोग किया था। किसने किया था? कोहलर ने। ठीक है, चिंपैंजी नामक बं, जो चिंपैंजी था, बंदर था, उस पर किसने प्रयोग किया था? कोहलर ने। उन, उसका नाम सुल्तान था। कोहलर के सिद्धांत का नाम अधिगम का सिद्धांत है। कोहलर के सिद्धांत का नाम अधिगम का सिद्धांत है और अधिगम के सिद्धांत को अंतर्दृष्टि सिद्धांत या सूझ सिद्धांत नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अधिगम के सिद्धांत को अंतर्दृष्टि सिद्धांत या सूझ सिद्धांत नाम से भी जाना जाता है। बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कौन है? आरबी कैटल। ठीक है, तो बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक आरबी कैटल हैं। और कैटल के अनुसार बुद्धि के दो महत्वपूर्ण तत्व तरल बुद्धि और ठोस बुद्धि हैं। तरल बुद्धि को तर्क के आधार पर नवीन समस्याओं को हल करने की योग्यता के रूप में और ठोस बुद्धि को शिक्षा, प्रशिक्षण और अनुभव पर आधारित योग्यता के रूप में जो है स्वीकार किया गया है। ठीक है, बढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।
नेक्स्ट पॉइंट होगा हमारा पावलोव। पावलोव की बात करें तो इनके सिद्धांत का नाम है क्लासिकल अनुबंधन सिद्धांत। पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। ठीक है, पावलोव के सिद्धांत का नाम है क्लासिकल अनुबंधन सिद्धांत। इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था। थॉर्नडाइक की बात करें तो इनके सिद्धांत का नाम है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। ठीक है, इन्होंने कहा था कि व्यक्ति प्रयास करता है, गलती करता है, फिर गलतियों से सीखता है। इनके सिद्धांत का इन्होंने बिल्ली पर प्रयोग किया था। किस पर प्रयोग किया था? बिल्ली पर। आपको बता दूं, ये जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से क्लिक करके जो है तुरंत टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे। थॉर्नडाइक प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, इन्होंने बिल्ली पर प्रयोग किया था। पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। कोहलर ने जो है वो चिंपैंजी पर प्रयोग किया था। ठीक है, ये आप याद रखिएगा, इसमें कंफ्यूजन बहुत हो जाता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसने किस पर प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, विस्मृति कम करने का उपाय क्या है? पाठ की पुनरावृत्ति। आप समझेंगे विस्मृति क्या है। डियर फ्रेंड्स, विस्मृति वो होती है कि जब कोई व्यक्ति अपने अगर पास्ट की बात करता है, भूतकाल की बात करता है, उसके अनुभव की बात करता है, फिर वो अपने दिमाग में उसको लाना चाहता है, नहीं ला पाता है। हम ये कहें शुद्ध भाषा में कि जब हम कोई अपनी पुरानी बात को, पिछली बात को याद करते हैं और हम उसको याद नहीं कर पाते हैं, हमारे दिमाग में उसको हम नहीं ला पाते हैं, तो इसे कहते हैं विस्मृति। ठीक है, विस्मृति को कम करने के लिए ये आवश्यक है कि जो बात हम, जो बात, जो चीज़ हमने सीखी है, जिस बात का हमको अनुभव है, उसको हम रिवाइज करते रहें। ठीक है, तो वो बात हमारे दिमाग में बनी रहेगी। यही है विस्मृति। तो विस्मृति कम करने का उपाय है पाठ की पुनरावृत्ति। पाठ मतलब जो भी चीज़ हमने सीखी है, जानी है, या जो हमको याद है उसको हम रिवाइज करते रहें, जिससे कि हमें विस्मृति की समस्या पैदा ना हो। ठीक है, स्मृति में रहे, विस्मृति में ना जाए। विस्मृति मतलब भूलना, सीधी बात है, विस्मृति का मतलब है भूल जाना। ठीक है, जब व्यक्ति अपने भूतकाल के अनुभवों या सीखी बातों को अपने मन में लाने में असफल हो जाता है तब उसे विस्मृति कहते हैं। ठीक है, विस्मृति को कम करने के लिए आवश्यक है कि जो बात आपने सीखी है, जो अनुभव आपने लिया है, उसको आप पुनरावृत्ति करते रहें, रिवाइज करते रहें। चलिए, क्रोध और भय। क्रोध और भय क्या है? ये दोनों संवेग हैं। क्रोध और भय संवेग हैं। ठीक है, तो ये संवेग के प्रकार हैं। मैकडूगल द्वारा इसी प्रकार 14 संवेगों की संख्या जो है बताई गई है। ठीक है, उन्होंने 14 संवेगों की व्याख्या की है। संवेग क्या है? संवेग एक जटिल अवस्था होती है जिसमें कुछ आंगिक प्रतिक्रियाएं जैसे हृदय की गति में परिवर्तन, रक्तचाप में परिवर्तन, सांस की गति में परिवर्तन, इसके अलावा बाहरी अंगों में परिवर्तन होता है। चलिए आगे बात करते हैं दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल करना। कोई व्यक्ति कोई काम कर रहा है, हम उसकी नकल करते हैं तो ये अनुकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? अनुकरण कहलाता है। दूसरे व्यक्तियों के बाह्य व्यवहारों की नकल करना ही अनुकरण कहलाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि बहुत ही गजब है। टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि का वर्गीकरण हम जानेंगे। यह इसमें से तो जरूर एक दो क्वेश्चंस आपको मिल ही जाएंगे UPTET CTET में, और ये जो मैं आज क्वेश्चंस पढ़ा रहा हूँ ये मोस्टली सब यूपी टेट में पूछे गए थे। 130 से जिसकी बुद्धि लब्धि, जिसका आईक्यू लेवल 130 से अधिक होता है, वे प्रतिभाशाली बालक कहे जाते हैं। कैसे बालक होते हैं वो? वो प्रतिभाशाली बालक होते हैं। और जो 121 से एक, जिनकी बुद्धि लब्धि 121 से 130 होती है, वे प्रखर बुद्धि के बालक कहे जाते हैं। 121 से 130 के बीच की, की बुद्धि वाले बालक प्रखर बुद्धि, और 111 से 120 की आईक्यू लेवल वाले बच्चे तीव्र बुद्धि में आते हैं। जिन बच्चों का आईक्यू लेवल इक्यानवे से 110 होता है, वे सामान्य बुद्धि के बालक कहे जाते हैं, ऐसा टर्मन मानते हैं। ठीक है, टर्मन के अनुसार हम बता रहे हैं आपको। और इक्यासी से 90 की बुद्धि लब्धि वाले बालक मंद बुद्धि बालक होते हैं। इकहत्तर से 80 बुद्धि लब्धि वाले बालक अल्प बुद्धि होते हैं, और जिनकी बुद्धि लब्धि इकहत्तर से भी कम होती है वे जड़ बुद्धि बालक कहे जाते हैं। ठीक है, तो इसको आप पढ़ लीजिए, और चाहे तो ऐसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप पीडीएफ आपको मैं दे दूंगा टेलीग्राम चैनल पर। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला को स्थापित किया था विलियम मैक्सिमिलियन वुंट ने। किसने? मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला को स्थापित करने वाले कौन थे? विलियम मैक्सिमिलियन वुंट। इनको हम डब्ल्यू वुंट के नाम से भी जानते हैं, डब्ल्यू वुंट के नाम से भी जानते हैं। डब्ल्यू वुंट को आधुनिक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। आधुनिक मनोविज्ञान का जनक किनको कहा जाता है? डब्ल्यू वुंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, ध्यान आकर्षित होने में किसकी प्रमुख भूमिका होती है? तो ध्यान आकर्षित होने में उद्दीपन की तीव्रता की प्रमुख भूमिका होती है। उद्दीपन की तीव्रता ध्यान आकर्षित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि उद्दीपन की तीव्रता जितनी ज्यादा होगी व्यक्ति न चाहते हुए भी उसकी तरफ आकर्षित हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा। छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला क्या है? प्रेरणा। छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला को हम क्या कहते हैं? प्रेरणा कहते हैं। मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा का पिता कौन है? Sigmund Freud. मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा का पिता किसको कहा जाता है? सिगमंड फ्रायड को। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, ध्यान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा को रुचि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ध्यान केंद्रित करने की जो आंतरिक दशा है वो रुचि होती है। व्यक्ति की रुचि जिस कार्य में अधिक होती है वह उस कार्य को अधिक ध्यान लगा करके, अधिक मन लगा करके करता है, जिससे उसे आनंद की अनुभूति होती है। इसलिए वो अंतर्मन से भी उसका ध्यान केंद्रित हो जाता है, पूरी तरीके से वो उसके प्रति समर्पित हो जाता है। तो my dear friends, आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और अगर चाहते हैं कि कंटिन्यू इस प्रकार से क्लासेस मिलती रहें तो फटाफट कमेंट कीजिए और क्लासेस आपको मिलती रहेंगी। आज की क्लास कैसी लगी आप जरूर बताइएगा। इसकी पीडीएफ Telegram चैनल पर आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। Thank you.